CSMA carrier sense multiple access, इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं CSMA। मैंने आपको बताया था कि ये हमारी जो एल्गोरिथम होती है उनके कुछ एजम्पशंस होते हैं, तो ये कैरियर सेंस को लेके है, चैनल को सेंस करने के लिए। तो देखते हैं वन बाय वन क्या होता है इसमें। Carrier sense Multiple Access क्या कहता है कि ये पहले कैरियर को लिसन करेगा, ये जो भी आपका कम्युनिकेशन मीडियम है उसको पहले ये देखेगा कि ये आइडल है या नहीं। अगर आइडल होगा तो फिर ये मैसेज ट्रांसफर करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप क्या कहता है ये। A user wishing to transmit first listen to the medium. पहले ये मीडियम को सेंस करेगा कि हमारा चैनल आइडल है या नहीं है। To see if another transmission is in progress, carrier sense, if channel is in use it must wait. मतलब चैनल को, ये कोई कम्युनिकेशन चैनल है, इसको किसी यूजर ने सेंस किया, सेंस करने के बाद अगर उसको फ्री मिला तब तो वो ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देगा, अगर बिजी मिलता है तो फिर वो क्या करेगा, ये वेट करेगा इसका आइडल होने का। जब चैनल मीडियम आइडल होगा तब ये ट्रांसमिशन स्टार्ट करेगा। बिल्कुल क्लियर कहानी है। एक कम्युनिकेशन चैनल है, उसको ये सेंस करेगा, अगर आइडल मिलता है तो ठीक, तो ये ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देगा, अगर आइडल नहीं मिलता है तो क्या करेगा, ये कुछ अमाउंट तक वेट करेगा, देन फिर ये चैनल में ट्रांसमिशन स्टार्ट करेगा आइडल मिलने पर। अब देखिए, अब आप कहोगे कि प्योर अलोहा और स्लॉटेड अलोहा में क्या था, अलोहा में क्या था कि, कि कुछ भी नहीं करना है, पैकेट आया ट्रांसमिशन स्टार्ट। फिर स्लॉटेड में क्या किया, टाइम स्लॉट डिवाइड कर दिया गया। अब क्या होगा, जब चैनल को हमने पहले ही सेंस कर लिया कि चैनल हमारा ब्लैंक है या नहीं है, तो हमें अब कॉलिजन नहीं मिलना चाहिए, है ना, क्योंकि हम तभी ट्रांसमिट कर रहे हैं जब आइडल, जब हमारा चैनल आइडल है। बट फिर भी कॉलिजन के चांसेस इसमें बनते हैं। कैसे, ये देखिए। The possibility of collision still exist because of propagation delay. Propagation delay क्या होता है, अब इस फिगर से समझिएगा, आपको दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएँगे। सपोज करिए ये चार यूजर हैं, ए, बी, सी और डी, ठीक, ये ट्रांसमिशन स्टार्ट करेंगे और ये हमारा टाइम दिया गया है। सपोज करिए ए ने, या ऐसे कहिएगा, सिग्नल को ए से बी में सपोज करो टाइम लगता है तीन मिनट का, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ तीन मिनट। बी से सी तक पहुँचने में लगता है पांच मिनट और सी से डी तक पहुँचने में लगता है एक मिनट, ठीक, इतना टाइम लगता है सिग्नल को प्रोपोगेट होने में। अब सपोज करिए कोई एक टाइम चूज कर लेते हैं हम लोग ट्वेल्व जीरो जीरो।
बारह बजे ए ने सेंस किया कि हमारा जो मीडियम है या जो कैरियर है, जो चैनल है, वो आइडल है और इसने ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दिया। तो ये सिग्नल जो बी तक पहुँचने में कितना टाइम लगेगा? बारह बज के तीन मिनट, है ना, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक सिग्नल पहुँचने में कितना टाइम लगता है? तीन मिनट का। अब बी से सी तक पहुँचने में पाँच मिनट, तो इसको किस टाइम पता चलेगा? बारह बज के आठ मिनट पे। और इसको एक मिनट यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में लगता है, तो इसको बारह बज के नौ मिनट पे। ठीक, अब देखिए बारह बजे ए ने सेंस किया कि भाई चैनल हमारा मीडियम है, इस बात का पता बी को चला बारह बज के तीन मिनट पे, सी को बारह बज के आठ मिनट पे और डी को बारह बज के नौ मिनट पे। ठीक, भाई सिग्नल्स जो है वो प्रोपोगेट होने में भी तो टाइम लगेगा, तो प्रोपोगेशन डिले की वजह से यहाँ कॉलिजन होता है। अब सपोज करिए सी ने देख, सी ने चैनल को अगर सेंस किया होगा बारह बज के छह मिनट पे सपोज, तो इसको क्या पता चलेगा बारह बज के छह मिनट पे, क्योंकि ये सिग्नल कि ए सिग्नल ए ट्रांसमिशन कर रहा है, इस बात का पता इसको कब चलेगा? बारह बज के आठ मिनट पे, जबकि बारह बज के छह मिनट पे ये ट्रांसमिशन क्या करेगा? स्टार्ट कर देगा। बट दो मिनट बाद बारह बज के आठ मिनट पे इसको पता चलेगा कि ओहो, कि कोई और भी हमारा इस चैनल पे, इस कैरियर पे डेटा ट्रांसमिट कर रहा था। तो जो प्रोपोगेशन टाइम लगता है ए से लेके बी तक, बी से लेके सी तक, सी से लेके डी तक पहुँचने में, इसकी वजह से कॉलिजन होता है। अब ए ने कॉलिजन किया, इस बात का सिग्नल इसको पहुँचने में इतना टाइम लग रहा है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे वल्नरेबल टाइम, ये मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था वल्नरेबल टाइम वर्ड क्या होता है, इसका वल्नरेबल टाइम क्या होगा? जो प्रोपोगेशन टाइम होगा, जो सिग्नल को पहुँचने में जितना टाइम लगेगा उतना। तो यही प्रोपोगेशन टाइम यहाँ पर क्या होगा? वल्नरेबल टाइम। तो ये जो सिनेरियो यहाँ पर लिखा गया है फ्रेम प्रोपोगेशन, ये जो मैंने आपको लगाया हुआ है कलर ब्लैक से जो आप दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये प्रोपोगेशन टाइम है। इस टाइम के पीरियड के बीच में अगर कोई, इस टाइम पीरियड के बीच में अगर कोई ट्रांसमिशन करता है तो वो फ्रेम क्या होंगे, सारे के सारे कोलाइड हो जाएँगे। बात समझ में आ गई? मैं एक बार रिपीट करता हूँ। जब ए ने सपोज करो सेंस किया कि चैनल हमारा आइडल है, उस टाइम पे अगर कोई उस बात का पता जब भी दूसरे यूजर्स को चलेगा तो उसमें कुछ समय लगेगा। उस टाइम पीरियड के बीच में अगर कोई यूजर डेटा ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देगा तो क्या होगा, फ्रेम्स हमारे कोलाइड कर जाएँगे। ठीक है, अब देखते हैं आगे। अब ये हमारा तीन सिनेरियो में आता यूज होता है CSM में, तीन फ्लेवर है। वन persistent, इसके बाद नेक्स्ट है हमारा Non-persistent, मैं आपको एक एक करके बताऊँगा, Non-persistent, और इसके बाद आता है आपका P persistent. अब इनको देखते हैं ये क्या करता है। देखिए वन persistent, वन persistent क्या कहता है, station transmit with the probability of one.
Station transmits with the probability of 1, मतलब when it's find the channel idle, जब भी इसको चैनल आइडल मिलेगा ये ट्रांसमिट करेगा। इसका मतलब क्या है मैं आपको बता दूं, इस फिगर से समझिए। ये कोई हमारा चैनल है, ठीक है, ये हमारा एक चैनल है और सारे यूजर्स इसको कॉन्टिन्यूअसली सेंस कर रहे हैं। चैनल अगर बिजी है सारे यूजर सेंस कर रहे हैं, ये भी सेंस कर रहा है, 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 ये भी सेंस कर रहा है। अब जैसे ही इसको खाली मिला तो ये क्या करेगा, स्टेट ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देगा। अब एक ही यूजर थोड़ी ना होंगे, बहुत सारे यूजर होंगे। तो चूंकि सारे यूजर्स कॉन्टिन्यूअसली चैनल को सेंस करते जा रहे हैं, सेंस करते जा रहे हैं, और जैसे ही चैनल आइडल मिला सभी ने ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दिया, तो फिर क्या होगा, कॉलिजन होगा। या सपोज करो दो ने स्टार्ट कर दिया तो कॉलिजन होगा, है ना। तो इसी वजह से इसमें लिखा है this method has highest chance of collision because two or more stations may find the line idle and send their frames immediately. ये क्या करते हैं, कॉन्टिन्यूअस सेंस करते रहते हैं और इमीडिएटली अपना ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देते हैं। तो सारे ही सेंस कर रहे हैं और सारे जब सेंस कर रहे हैं तो जैसे ही आइडल मिला तो दो या दो से ज्यादा स्टेशन क्या करेंगे, आइडल फाइंड आउट कर लेंगे और वो स्टेशन को यूज करना स्टार्ट कर देंगे। तो क्या होगा, उससे कॉलिजन सबसे ज्यादा हो जाएगा। तो इसका अगर मैं देखूं चैनल यूटिलाइजेशन लगभग 53% होता है, ठीक। तो ये हुआ one persistent, continuously sense and transmit, but जैसे ही ट्रांसमिट करेंगे वहां पर क्या मिलेगा, कॉलिजन मिल जाएगा। तो अब देखिए इसका सोल्यूशन क्या है। एक आया इसके बाद Non-persistent. अब देखिए Non-persistent की क्या कहानी है। Non-persistent ये कहता है station does not continuously sense the channel, ये कॉन्टिन्यूअसली सेंस नहीं करेगा। When the channel is busy it wait for a random period of time, इसका इंपॉर्टेंट रोल है, before trying to listen again. This is less greedy. देखो इसमें होता क्या है, फिगर से समझिए। ये चैनल है, चैनल हमारा बिजी है, ठीक, सेंस फिर वेट, वहां पर क्या था, वन persistent में कॉन्टिन्यूअसली सेंस कर रहा था, यहां पर क्या है, कॉन्टिन्यूअसली सेंस नहीं, सेंस करेगा कुछ टाइम के लिए वेट करेगा, ठीक, इसके बाद फिर से सेंस करेगा, फिर कुछ टाइम पीरियड के लिए वेट करेगा, फिर जब इसको आइडल मिलेगा तब ये जब इसको चैनल आइडल मिल जाएगा तब ट्रांसमिशन हो जाएगा। तो अब इससे क्या होगा, वो वाली हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई जो कॉन्टिन्यूअसली सेंस करते ही दो या दो से ज्यादा फ्रेम, दो या दो से ज्यादा यूजर एक साथ हमारे डेटा को ट्रांसमिशन स्टार्ट कर रहे थे। तो अब यहाँ पर क्या होगा, रैंडम पीरियड ऑफ टाइम है, रैंडम पीरियड ऑफ टाइम के लिए वेट कर रहे हैं तो डिफर कर जाएगा।
वेट किया, चैनल बिजी है, फिर एक रैंडम अमाउंट तक वेट किया, फिर सेंस किया, फिर वेट किया, फिर सेंस किया, फिर वेट किया, फिर सेंस किया। तो एक साथ जो ट्रांसमिशन स्टार्ट होता था वो वाली प्रोबेबिलिटी खत्म बिल्कुल तो नहीं हो जाएगी, लेकिन हाँ कुछ हद तक हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, है ना। तो this method reduce the efficiency of the network because of medium remains idle. इसका मतलब और समझ लीजिए, ये थोड़ी सी एफिशिएंसी को वीक करता है। क्यों? जब रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम में वेट करेगा तो हो सकता है कुछ टाइम पीरियड ऐसा हो जब चैनल बिल्कुल आइडल हो और किसी ने सेंस ना करा हो, क्योंकि सभी का रैंडम नंबर है, तो हो सकता है कुछ टाइम के लिए चैनल हमारा क्या है, आइडल पड़ा रहा है, पड़ा रहा हो और किसी ने भी उस चैनल को सेंस ना किया हो। तो ये थोड़ी सी एफिशिएंसी इसकी वजह से वीक हो जाती है। When there may be stations with frame to send, मतलब स्टेशन के पास फ्रेम तो है सेंड करने को, लेकिन चैनल हमारा आइडल है। क्यों? क्योंकि रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक इसको वेट करना है। तो उस टाइम पीरियड में क्या होगा, मीडियम रिमेन्स रहेगा, मीडियम जो है हमारा ब्लैंक रहेगा, आइडल रहेगा। तो वन persistent क्या कहता था, continuously sense send, sense and send, sense and transmit, but उसकी वजह से कॉलिजन मिलता था। अब Non-persistent ने क्या कहा कि भाई कुछ रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक वेट करो, फिर सेंस करो, फिर कुछ रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक वेट करो और फिर सेंस करो। अब देखो ये वाली जो प्रॉब्लम हमारी आई, इसका क्या सोल्यूशन है। अब इन्होंने एक नया मेथड दिया P persistent. P persistent का मतलब station transmits with the probability of P. अब देखो इसको पहले आप फिगर समझो, फिर इस कहानी को तो मैं बाद में समझाऊं। ये देखिए, बेसिकली ये इन दोनों का मिक्सचर बनाया गया, वन persistent का और Non-persistent, इन दोनों को मिला के बनाया गया P persistent. इसमें क्या था कि चैनल अगर बिजी है तो आप कॉन्टिन्यूअसली सेंस करते रहिए, अच्छी बात है। अब जब उसको चैनल आइडल मिला तो जरूरी नहीं कि वो ट्रांस, तो आप इमीडिएट ट्रांसमिशन स्टार्ट नहीं करेंगे ना। अब यहां पर इन्होंने फंडा लगाया प्रोबेबिलिटी आउटकम का। चैनल आइडल मिलने पर भी हम ट्रांसमिशन की परमिशन नहीं दे रहे हैं। अब आप प्रोबेबिलिटी आउटकम कैलकुलेट करो, तब आपको ट्रांसमिशन के लिए परमिशन मिलेगी। ये सिंपल सा फंडा है। कॉन्टिन्यूसली सेंस करते रहिए, करते रहिए, लेकिन आइडल मिलने पे आप ट्रांसमिशन स्टार्ट नहीं करेंगे। प्रोबेबिलिटी आउटकम कैलकुलेट करिए, फिर उसके बाद ही आपको ट्रांसमिशन की परमिशन मिलेगी। अब ये प्रोबेबिलिटी आउटकम क्या है इसको समझ लो थोड़ा सा। ये फिगर देखिए, चैनल फिगर को ध्यान समझिएगा। कोई यूजर आया, उसने चैनल को सेंस किया, अगर बिजी है तो फिर से सेंस करने चला गया, ठीक है, अगर channel busy then again sense. अब जैसे ही उसको आइडल मिला यहां पर, तो आइडल होने पे ये नहीं कह रहा है ट्रांसमिट करो, नहीं, ट्रांसमिट बिल्कुल नहीं करना है। अब प्रोबेबिलिटी आउटकम कैलकुलेट करो। अब इस प्रोबेबिलिटी आउटकम को थोड़ा सा समझिए डिटेल में। सपोज करिए ये हमारा एक चैनल है, शेयर्ड चैनल है, जिसमें चार यूजर हैं, ए बी सी और डी। ठीक, अब आपको क्या करना पड़ेगा, इस एडमिनिस्ट्रेटर जो है इनकी प्रोबेबिलिटी सेट करेगा कि किसकी कितनी प्रोबेबिलिटी है। सपोज करो इसकी प्रोबेबिलिटी सेट कर दी 0.2, इसकी सेट कर दी 0.5, इसकी सेट कर दी 0.8। ठीक, अब देखिए इसको छोड़ दीजिए अभी। अब क्या होगा प्रोबेबिलिटी आउटकम में, ये तो है फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी किसकी, स्टेशन की, ठीक है ना। अब जो भी आप पैकेट लेके आएँगे with the probability of P, दो प्रोबेबिलिटी चलेंगी, एक पैकेट की प्रोबेबिलिटी और एक इसकी प्रोबेबिलिटी। ये तो हो गई फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी। तो जो प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो से बड़ी होगी और वन से लेस होगी। तो ट्रांसमिशन की परमिशन तभी मिलेगी जो आपके फ्रेम की प्रोबेबिलिटी है वो आपकी जो स्टेशन की फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी है उससे लेस हो। ये मैंने क्या लिखा है, प्रोबेबिलिटी जो आपके फ्रेम की होगी, मैं शॉर्ट में यहाँ एफ लिख देता हूं, फ्रेम की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो आपके स्टेशन की प्रोबेबिलिटी से लेस होने पे ही आपको ट्रांसमिशन की प्रोबेबिलिटी मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। अब देखो इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, कितने प-, इस बात के कितने परसेंट चांस होंगे कि ए यूजर ट्रांसमिट कर पाएगा। ए की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.2, तो 20% चांसेस होंगे किससे लेस होगा, इसकी 50% प्रोबेबिलिटी होगी, इसकी 80% प्रोबेबिलिटी होगी, भाई इसकी प्रोबेबिलिटी 0.8 है तो इसके ज्यादा नंबर्स की प्रोबेबिलिटी इससे कम होगी, इसकी केवल 50% प्रोबेबिलिटी 50% ही कम होगी, इससे 20% ही कम होंगे। तो फ्रेम की जो प्रोबेबिलिटी है अगर स्टेशन की प्रोबेबिलिटी से कम होगा तभी हमारे ट्रांसमिशन की परमिशन मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। ठीक है, अब देखिए, अब इस फिगर को देखिए वापस, चैनल ने सेंस किया बिजी, अगेन आप सेंस करिए, अगर आइडल मिला, अब आया ये प्रोबेबिलिटी आउटकम पे कि क्या इसके फ्रेम की प्रोबेबिलिटी जो आपके स्टेशन की प्रोबेबिलिटी है उससे कम है या इक्वल है, तो आपको परमिशन मिल जाएगी कि आप ट्रांसमिट करिए। अगर ज्यादा है then again wait for a slot, फिर आप फिर कुछ अमाउंट तक, कुछ रैंडम अमाउंट तक वेट करिए। वेट करने के बाद अगेन आप चैनल को सेंस करेंगे कि अब चैनल क्या है। अगर चैनल बिजी है तो फिर क्या होगा, ये act as a through collision and occurred and start again, act as through collision has occurred and start again, ये पूरे प्रोसेस को अगेन स्टार्ट करेगा यहां से। अगर चैनल आइडल मिल जाता है तो फिर से वापस घूम के यहीं आ जाएगा। क्या फिर से आपकी प्रोबेबिलिटी आपके स्टेशन की प्रोबेबिलिटी से कम है क्या? अगर कम हो गई अब तब तो वो फिर ट्रांसमिट करने की परमिशन देगा, अगर नहीं तो again wait for a slot. तो इसमें क्या होगा, दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, कॉन्टिन्यूसली सेंस वाली प्रॉब्लम भी हमारी खत्म हो गई।
कॉन्टिन्यूसली सेंस करते ही जो ट्रांसमिशन स्टार्ट हो रहा था वो प्रोबेबिलिटी खत्म हो गई। अब जो नेक्स्ट हमारा अगर आइडल मिलता है तो पहले पहले आप प्रोबेबिलिटी आउटकम पे आइए, अगर प्रोबेबिलिटी कम है तो आप ट्रांसमिट करिए, अगर ज्यादा है फिर वेट करिए, वेट करने के बाद चैनल को सेंस करिए, अब अगर आइडल मिलता है तो अगेन प्रोबेबिलिटी चेक। तो इस तरीके से ये काम हमारा चलता रहेगा। तो इस तरीके से हमारा ये प्रोविजन स्टार्ट होता रहता है, मतलब इस तरीके से हमारा ट्रांसमिशन चलेगा। अब देखिए प्रोबेबिलिटी अगर P है, ठीक, एक एक कॉन्सेप्ट और समझिए। अब आपको बताते हैं यहाँ पे थोड़ा सा वन persistent का कॉन्सेप्ट देते हैं हम। क्या सपोज करिए D एक हमारा यूजर है, स्टेशन है, जिसको हमने प्रोबेबिलिटी दे दी वन, पूरी की पूरी 1.0। तो अब इससे क्या होगा, कोई भी प्रोबेबिलिटी का नंबर आए, कोई भी प्रोबेबिलिटी होगी फ्रेम की, इस फ्रेम की प्रोबेबिलिटी कुछ भी हो, वन से तो लेस ही रहेगी या इक्वल रहेगी, तो ये हंड्रेड परसेंट चांस होंगे कि ये यूजर हमारा डेटा को ट्रांसमिट करेगा। तो इसका मतलब क्या है कि कभी भी डेटा आए उसकी प्रोबेबिलिटी कुछ भी हो, डेटा ट्रांसमिशन हमारा होता ही रहेगा, डी यूजर हमारा हमेशा ही डेटा ट्रांसमिट करता ही रहेगा। तो वन जो मैंने आप, ये आपको वन persistent बताया था, अब आपके समझ में आ रहा होगा कि प्रोबेबिलिटी उसकी क्या हो जाती है, वन। तो ये हमेशा इसके फ्रेम की प्रोबेबिलिटी स्टेशन की प्रोबेबिलिटी से कम रहती है, तो ये कॉन्टिन्यूसली डेटा को ट्रांसमिट करता रहेगा। तो इस तरीके से हम स्टेशन से कंट्रोल कर सकते हैं कौन कितने अमाउंट का डेटा कितनी देर तक या कैसे ट्रांसमिट करेगा। तो ये होता है हमारा P persistent. अब देखिए थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन बता देता हूं। Station transmit with the probability of P when it finds the channel idle. ठीक, in this method after the station find the line idle, it follow the follows these steps. जब भी ये स्टेशन को आइडल फाइंड आउट करेगा तो इमीडिएट ट्रांसमिट नहीं करेगा, ये ये स्टेप को फॉलो करेगा। क्या, with probability P the station sends its frame. Probability P होगी जि, जिसकी प्रोबेबिलिटी से फ्रेम को ये ट्रांसमिट करेगा। अब with probability Q minus Q equal to one minus P, the station waits for the beginning of the next slot and check the line again. अगर उसकी प्रोबेबिलिटी P है और वो उससे लेस होती है तो फ्रेम का ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देगा। पहले मतलब पहली लाइन का मतलब ये है कि जो भी आपका फ्रेम आया उसकी प्रोबेबिलिटी P, अगर अभी मैंने जो लॉजिक बताया उसके हिसाब से चैनल की स्टेशन की फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी से अगर कम है तो वो स्टेशन फ्रेम को ट्रांसमिट कर देगा। अगर नहीं है तो with the probability Q equal to one minus P, ठीक, इससे क्या करेगा, स्टेशन अगेन वेट करेगा और चैनल को चेक करेगा, लाइन को अगेन, जो सेंस है आपका, जो कैरियर है उसको अगेन सेंस करेगा, क्या अब हमारी लाइन आइडल है। अगर आइडल हो गई, अगर आइडल मिलती है तो गो टू स्टेप वन ये वाला। फिर वो चेक करेगा कि अब अब आपने Q equal to one minus P कर दिया कि अब उसकी प्रोबेबिलिटी क्या स्टेशन उस जो पहले वाली प्रोबेबिलिटी थी, उस, उससे कम वन में माइनस हो जाएगी तो अब क्या होगा? वो चेक करेगा कि जो आपका स्टेशन की फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी थी, क्या फ्रेम की प्रोबेबिलिटी उससे कम है? अगर अब है तो वो फ्रेम को ट्रांसमिट करने देगा। ठीक? अगर लाइन बिजी आती है तो it's acts as a collision has occurred. Busy तो ये फिर से कॉलिजन अकर्ड और use the back off procedure मतलब फिर से अगेन स्टार्टिंग प्रोसेस में सारे स्टेप्स को एक बार फिर से रिपीट करता रहेगा। तो इस तरीके से तीन फ्लेवर में आता है, वन persistent, Non-persistent और P persistent. मैं शॉर्ट में एक बार रिवाइज करता हूँ। देखो CSMA का मतलब मैंने बताया कि कोई भी स्टेशन ट्रांसमिशन से पहले चैनल को सेंस करेगा, अगर चैनल आइडल मिलेगा तो हम ट्रांसमिशन स्टार्ट करने देंगे, अदरवाइज नहीं करने देंगे, है ना। अब देखिए CSMA क्या कहता है, <clears throat> क्या क्या कहता है कि सेंस करिए। अब इसमें भी कॉलिजन मिलता है due to propagation delay. Propagation delay का मैंने आपको मतलब बताया यहाँ पर कि अगर सपोज करो बी ने, बी का एग्जांपल आप ले लेते हैं, अगर सपोज करो बी ने किसी टाइम पीरियड पे चैनल कुछ देखा कि हम चैनल आइडियल है और हम ट्रांसमिशन स्टार्ट करेंगे, तो इस बात का सिग्नल सी, डी या ए तक पहुँचने में कुछ समय लगेगा ना, उसको बोलते हैं वल्नरेबल टाइम, और उस टाइम में हमारा कॉलिजन अकर हो सकता है। ठीक, अब वन persistent ये क्या कहता है, कॉन्टिन्यूसली सेंस करते रहिए चैनल को और जैसे ही आइडल मिले ट्रांसमिट कर दो। तो जैसे ही आइडल मिलेगा का मतलब दो या दो से ज्यादा यूजर्स भी हो सकते हैं जो आइडल को, चैनल को सेंस कर लेंगे कि भाई हमारा चैनल ब्लैंक है, तो उस टाइम पे कॉलिजन हो सकता है। फिर Non-persistent ने क्या कहा कि आप चैनल को कॉन्टिन्यूसली सेंस मत करिए, wait for a random amount of time, sense फिर वेट, सेंस अगेन वेट। तो इससे क्या होगा, कुछ डिफरेंस आ जाएगा चैनल को सेंस करने में, और जैसे ही जब ब्लैंक मिलेगा, चैनल आइडल मिलेगा, तो उसमें भी कुछ ना कुछ डिफरेंस आ जाएगा। तो इसको बोलते हैं Non-persistent. अब P persistent ने क्या किया, वन और Non-persistent दोनों को मिला के बना दिया। फिगर से ही बताता हूं कि सेंस कॉन्टिन्यूसली करिए, लेकिन जैसे ही आपको आइडल मिलेगा आपको ट्रांसमिशन की परमिशन नहीं दी जाएगी, आपको प्रोबेबिलिटी आउटकम चेक करना पड़ेगा। प्रोबेबिलिटी आउटकम क्या चेक करना पड़ेगा कि अगर आपके चैनल की, कि आप चैनल को सेंस करेंगे, चैनल आप थोड़ा नीचे लेता हूँ, चैनल को सेंस करेंगे, अगर बिजी है तो वेट करते रहिए, अगर आइडल मिला तो प्रोबेबिलिटी आउटकम चेक करिए क्या कि जो स्टेशंस होंगे उनकी एक फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी असाइन की जाएगी, तो आपकी जो फ्रेम की प्रोबेबिलिटी है वो फिक्स्ड प्रोबेबिलिटी से लेस होनी चाहिए, तभी आपको <clears throat> ट्रांसमिशन की परमिशन मिलेगी। ये मैंने सारा आपको लॉजिक बता दिया। अगर ज़्यादा है तो फिर से वेट करिए, देन अगेन चैनल को सेंस करिए, और अगर बिजी है तो पूरी प्रोसेस रिपीट करिए। आइडल मिल जाता है तो अगेन फिर से प्रोबेबिलिटी आउटकम आप चेक कर लीजिए और ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दीजिए। तो इस तरीके से हम प्रोबेबिलिटी के थ्रू डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं। तो ये था आपका Carrier Sense Multiple Access. ठीक, इसमें मैंने आपको तीन चीजें बताई, 1 persistent, P persistent और Non-persistent. ठीक, अगर कोई डाउट आती है तो कमेंट बॉक्स में डालिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे CSMA CD। Okay, thank you.